नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की खास पेशकश खास मुलाकात पर। हमें जिंदगी में बहुत कुछ मिलता है, लोग भी मिलते हैं और दुनिया भी हम देखते हैं, लेकिन कुछ चेहरे जो है नज़रों से हटते नहीं। उसके पीछे दो कारण होते हैं, या तो वो चार्मिंग है या तो बहुत खतरनाक है, या कुछ ऐसे भी चेहरे हैं जो हमेशा अपने चेहरे पर बहुत इतनी सुंदर सी मुस्कान रहते हैं कि वो मुस्कान हमारे दिलो दिमाग से जाती ही नहीं। इस वक्त जो शख्स हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं उनका चेहरा बहुत कुछ बोलता है बगैर कुछ कहे। वो कलाकार तो हैं ही, एक्टर तो हैं ही, लेकिन उनकी मुस्कान उनसे कुछ कहने से पहले बहुत कुछ कह देती। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ समीर खान जी की, जो कि सीरियल के आर्टिस्ट है। बहुत बहुत मैं उनका स्वागत करता हूँ। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका समीर।
Thank you so much, thanks a lot.
दर्शक आपसे सुनना चाहेंगे कि कैसी समीर खान की जर्नी रही है अब तक की।
जर्नी बहुत इंटरेस्टिंग रही है। इट्स बीन फोर इयर्स मैं इस इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ और आफ्टर कंप्लीटिंग माई ग्रेजुएशन मैं रुख कर लिया था बॉम्बे का। और बस एक एज होती है जब यहाँ पे uh, इंसान ही डिसाइड कर लेता है कि मुझे किस फील्ड में जाना है।
जी।
तो आफ्टर कंप्लीटिंग माई कॉलेज, और मैं कॉलेज में ही I used to perform on stage, plays वगैरह मॉडलिंग में करता था। तो उसके बाद फिर डेस्टिनी ने बॉम्बे बुला ही लिया और फिर यहाँ तक पहुँच गए बस।
<laughs> तो एक आम सवाल कलाकारों से पूछा जाता है जब वो बॉम्बे जाते हैं उनकी स्ट्रगलिंग लाइफ की, तो क्या ये स्ट्रगलिंग लाइफ रही?
जी। ऑफ कोर्स मैं मानता हूँ कि जिस रास्ते में स्ट्रगल नहीं हो नहीं हो वहाँ पे अचीवमेंट भी इतनी इंटरेस्टिंग नहीं होगी। मेरा मानना है कि जितना बड़ा आपका स्ट्रगल होता है उतनी ही बड़ी आपकी अचीवमेंट भी होती है, राइट right? अगर आप आज अगर आप जाते हैं कम्पीट करते हैं एक पियोन की जॉब के लिए, तो क्या वो ईजी है? दैट इज़ नॉट ईजी.
नहीं, वो भी
उसके लिए भी you know सीट्स होती हैं फिफ्टी सेवेंटी और कंप्यूटर होते हैं थाउजेंड्स में, राइट right? और जहाँ आप इतनी बड़ी अचीवमेंट की आप इमेजिनेशन कर रहे हैं वहाँ पे स्ट्रगल तो ऑब्वियसली होगा। तो yeah but God has been kind to me. मुझे uh, कभी स्ट्रगल इतना महसूस हुआ नहीं। uh, जहाँ भी मैं जाया करता था मुझे रिस्पॉन्स मिला करता था, ऊपर वाला करम है। तो it was not you know typical struggle for me.
और वो प्यारी सी मुस्कान है कि जिसको एक बार देखने के बाद में आदमी आपको बोलते होंगे कि आपके प्रोड्यूसर भी या नहीं ये चेहरा तो मुझे अगले प्रोजेक्ट के लिए चाहिए ही चाहिए। ये जो मैंने कहा है उस बात में कितनी सच्चाई है रिपीट प्रोजेक्ट्स की सेम प्रोडक्शन हाउस से।
ऐसा होता है यार, uh, कहते हैं कि आप में कितना टैलेंट है, दैट इज़ सेकेंडरी, राइट?
जी।
जो इंसान पहला जो फैक्टर होता है जिस पे आपको कोई इंसान जज करता है, that is your looks looks right? फिर आप जब बात करते हैं, आप गुफ्तगू करते हैं, then you will get to know the personality. But first interaction होता है वो लुक से ही होता है। तो हाँ, उस चीज़ का मुझे बेनिफिट मिलता है, राइट, एक्टिंग फील्ड में। हालांकि एक्टिंग का लुक से कोई कनेक्शन नहीं है, क्योंकि अगर आप टीवी देखते हैं तो आप देखते हैं कि हर तरह के चेहरे आप स्क्रीन पे देखते हैं।
हाँ, अगर ऐसा होता तो नवाजुद्दीन जो है अब एक्टर नहीं होते।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली अब अब एक्टर का कोई क्राइटेरिया रहा ही नहीं है। एक्टिंग का क्राइटेरिया बहुत लंबा हो चुका है अब।
जी।
राइट कोई भी एक्टर बन सकता है but you know one has to be talented enough
Mumbai और nagpur, समीर खान का मुंबई और nagpur से क्या कनेक्शन?
मुंबई मेरी uh, कर्मभूमि है और I am originally from Udaipur Rajasthan.
जी।
तो आई वर्क इन मुंबई और nagpur से राष्ट्र uh, मेरा रिश्ता ऐसा है कि फ्रेंड सर्कल और मेरे काफ़ी अजीज़ uh, दोस्त हैं मेरे मिस्टर सिराज शेख। तो nagpur जब भी आना होता है मैं बस उनके बुलावे पे ही आता हूँ और भाई से मिलने आता हूँ और बहुत ही मज़ा भी आता है मुझे nagpur आने में, बिकॉज यहाँ के लोगों में बहुत मोहब्बत है, बहुत मिलनसार लोग हैं और तो मैं कभी भी कोई मौका छोड़ता नहीं nagpur आने का।
छोड़ना भी नहीं चाहिए दोस्तों को मिलने, क्योंकि दोस्त जो हमारे लाइफ में होते हैं वो हमें और एनर्जाइज करते हैं। मैं समझता हूँ कि आप इस बात से इत्तेफाक रखते होंगे।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
आपने सिराज शेख जी का नाम लिया, उनका जन्मदिन है, उनके जन्मदिन को आप क्या उन्हें शुभकामनाएं देना चाहेंगे?
Of course, uh, on 7 July, uh, Mister Chirag Sheikh का बर्थडे है, so I want to wish him a very happy birthday. I want to wish him all the luck, all the happiness. और uh, मुझे पता चला है कि अभी इस, ऑन हिज बर्थडे वो एक कैंप चला रहे हैं जहाँ पे, uh, ब्लड डोनेशन कैंप है and overall health care checkups होने वाले हैं। तो गाइज, हाँ, एग्जैक्टली।
कई तरह की सुविधाएं हम, अ, मैं दर्शकों को और समीर जी आपको भी बता दूं, जब भी सिराज सर का जन्मदिन होता है वो अपनी तरफ से, अ, जो भी अंडर प्रिविलेज लोग हैं उनके लिए कैंप्स चलाते हैं, जिसमें हेल्थ चेकअप होता है, फिजियोथेरेपी होती है, आई चेकअप कैंप होता है।
हम्म।
आई चेकअप करने के बाद में जो, अ, स्पेक्स चश्मे जो होते हैं वो फ्री में उनको उपलब्ध कराए जाते हैं। और ऐसे, अ, लीगल एडवाइजरी होती है, बहुत सारे ऐसी जो, जो, अ, एक, अ, छोटे तबके के लोग हैं जिन्हें उनकी ज़रूरत होती है, जो जहाँ तक वो नहीं पहुँच पाते हैं, तो सिराज शेख जी के जन्मदिन पर ये सारी सुविधाएं हम उनके डोर स्टेप पर पहुँचाते हैं।
फैंटास्टिक। तो मैं आपके जितने भी व्यूअर्स हैं उनसे कहना चाहूँगा कि इस सुविधा का आप लाभ उठाएं ऑन 7 जुलाई, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल। और समीर जी का बातों का हमें भी ध्यान रखना पड़ेगा। और 7 जुलाई को जो है महाकालकर सभागृह में बड़ा शिविर होने जाना है, जा रहा है, तो हमें सबका उसका लाभ भी लेना है। समीर जी को हम आने वाले किन प्रोजेक्ट में और कहाँ कहाँ देख पाएंगे?
सबसे पहले आप मुझे देखने वाले हैं, अ, अ, कारा प्रोडक्शन के साथ। It's my first association with Kara production.
Right,
We are coming up with a music album और बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग है और जिसमें, जिसमें आवाज़ दी है the legendary singer mister Javed Ali और बहुत ही बेहतरीन सॉन्ग है।
वाह क्या बात,
सॉन्ग का टाइटल है इश्क बंजारा, राइट।
वाह।
तो ये मेरा पहला प्रोजेक्ट रहेगा कारा प्रोडक्शन के साथ और वह वेरी सून हमने रिकॉर्डिंग कंप्लीट कर ली है, गाना कंपोज हो चुका है और very soon we gonna be shooting और बहुत जल्द गाना आप सबके सामने प्रेजेंट होगा।
जितने भी यंग जनरेशन इस इंटरव्यू को देख रहे हैं वो तो मेरे ख्याल से बहुत बेसब्री से इंतजार करते कर रहे होंगे कि कब समीर जी हमारे सामने आए इस प्यारे से एल्बम को लेकर। समीर जी को दर्शकों की तरफ से, INBCN की तरफ से उनके आने वाले सभी प्रोजेक्ट्स के लिए मैं शुभकामना देता हूं और बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आज इस बीच हमारे स्टूडियो में आए, हमारे से इतनी प्यारी प्यारी बातचीत की। आपकी मुस्कान यूं ही बरकरार रहे, आप ऐसे हंसते रहे, लोगों को हंसाते रहे, एंटरटेन कराते रहे। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Thanks a lot, thank you so much.